असलाम अलेकुम फ्रेंट्स आज हम बना रहे हैं तला हुआ गोष वीडियो को एन तक जरूर देखे और उससे पहले मेरे चैनल को सब्स्राइब जरूर करें फ्रेंट्स आप देखो हम कैसे बनाते हैं और फिर हमें फॉलो करो और हमारी रेसिपी को घर में ट्राइ करो हम ने ड्रण गोष उसके बार अद्राक लेसं या पर यूज किया है हम इसके बाद हम दालेंगे मसाले यह हमारा एड किया हमने हमारी घर के पीसे हुय हम इस्तिमाल करते हैं फ्रेंट्स आप भी घर में जरूर पीसा करें यह हमने डाला एक चमच धन्या पाउडर आधा चमच हल्दी और यह हमारी लाल मिच दो चमच ज्यादा अच्छा टेस्ट आने के लिए चट पटा यह हमने डाला टेस्ट के मुताबिक नमक अब हम इसमें डालेंगे दो चमच ओईल ताकि हमारा गोष अच्छे से भुन का त्यार हो जाए उसके बाद हम इसको धकन लगाएंगे और फिर दो तिन सीटी मारेंगे ताकि हमारा अच्छे से भुन जाए वोष माशाला यह अब हम लगाएंगे इसके ओपर धकन कूकर हम रख रहे हैं अब ग्यास के उपर यह रखा और अब इसको सीम पर रखेंगे थोड़ा प्रेंस यह हमने बारिक में श्पेसी है और यह हमारा बुना हुआ गोष अब हो चिता है माशाला अब इसको अब है अब है यह हमने रखी कड़ाई अब इसमें ओईल डाला हमने एक चमर्च यह डाली हमने एक छोटा प्यास कटा हुआ तेल में गर्म करने के लिए तलने के लिए अब इसको अब देख सकते हैं हमारी प्यास गुल्डन हो चुकी है अब इसमें हम धुनावा गोस डालेंगे इस तरीके से हमें घुनावा गोस मिक्स करेंगे अच्छे थे इसको थोड़ी बीडर पकाना है ज़ते हमें हरिमिछ डाली और अब इसको मिक्स करेंगे माशालला काफी यमी दिख रहा है हमारी राचे की आप भी घर में ज़रूर ट्राइ करें देखिए ऐसे इसको अच्छे से मिक्स कर देना है ओईल में जैते थोड़ा सा ओईल बहार ना जाए गोश्च के और गोश्च थोड़ा पटेगा अभी यह हमने डाला एक चमच मीत मसा मसाला यह हमने घर में पीसके रखा था आपने तो आप भी डाल सकते घर में यूज़ कर सकते पिसवा मसाला अलहमदलिल्ला हमारा गोश्च तेहारे भूना हुआ माशालला कि तब यमी दिख रहा है फ्रेंड्स आप भी जरूर घर में ट्राइकरें दाल चावल के साथ देहत के लिए अच्छा है और दाल के साथ तला हुआ गोश्च अलहमदलिल्ला फ्रेंड्स खाने से पहले बिस्मिल्ला और खाने की बात अलहमदलिल्ला कहना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें लाइक करें कॉमेंट करें और सपोर्ट करें ऐसलाम